हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूँ आप सभी का। आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आर्मी पब्लिक स्कूल के CURRENT AFFAIRS वाली सीरीज़ को जारी रखेंगे और जो लोग पहली बार जुड़े उन्हें बता दूँ कि टॉप 50 वाला जो प्लेलिस्ट है उसे जाकर जरूर देख लें, जहां पर 50-50 यानी कि टोटल 100 CURRENT AFFAIRS की दो वीडियो में मैंने बता रखी है, तो वो दोनों वीडियो जरूर देख लें। आज आपको टॉप 50 का तीसरा वीडियो मिल जाएगा। ये तीसरी वीडियो आज रिलीज हो जाएगी। जिनको चौथा पार्ट चाहिए तो ये भी आपको मिल सकता है। चौथा क्या, मैं पांचवा पार्ट भी रिलीज कर दूंगा। जिन्हें पार्ट 4 और पार्ट, पार्ट 5 चाहिए होगा, नीचे कमेंट करके आप लोग इसका जो है कमेंट कर दीजिएगा, सपोर्ट कर दीजिएगा, तो वीडियो आज आ जाएगी। The vocal cord in man are about dash long, यानी कि ये कितना लंबा होता है, जो वोकल कॉर्ड होता है मैन में वो कितना लंबा होता है, 10 मिलीमीटर, 20 मिलीमीटर, 30 मिलीमीटर या 40 मिलीमीटर। तो नीचे इसका जवाब आप लोगों को कमेंट सेक्शन में देना है और आगे भी बढ़ना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। Which country's president signs document endorsing Finland and Sweden's. देखिए ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, मैं आपको बिल्कुल आसान भाषा में समझा देता हूँ। आपको बस उस देश के प्रेसिडेंट, अ, जिन्होंने फिनलैंड और स्वीडन के नाटो, देखो नाटो जो है एक संगठन है जहाँ पर बहुत सारी जो है एक्टिविटीज़ होती है। सपोज कर लो कि अगर दो कंट्रीज़ में साइन कर लिया है दो कंट्री ने, तो कोई और कंट्री दोनों में से किसी पे भी साइन जो है अटैक करेगा तो दोनों कंट्री मिलकर उसका मुकाबला करेगी। तो दस्तावेज पर फिनलैंड और स्वीडन को शामिल किया जाना है, तो किसने जो है अप्रूवल दे दी है, फ्रांस ने, चाइना ने, यूक्रेन ने या अमेरिका ने? तो देखिए इसका जो राइट आंसर है बाइडन, यानी कि यूएसए ने क्या किया है, अनुमति दे दी है कि चलो फिनलैंड और स्वीडन को नाटो में शामिल कर लो। और आपको पता ही होगा रसिया और यूक्रेन वार जो हो रहा था उसमें इसी बात को लेकर जो है रसिया ने अटैक कर दिया था यूक्रेन पर, वो भी नाटो में शामिल होना चाहता था। तो फिनलैंड और स्वीडन ने कहा कि भैया हमें भी प्रोटेक्शन में ले लो, अपने अम्ब्रेला के अंदर मुझे भी शामिल कर लो। आगे बढ़े उससे पहले आपको बता दूं अगस्त के जो CURRENT AFFAIRS हैं लेटेस्ट वाले, वो सारे लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल करा दिया जाएगा। दूसरी बात, जिन्होंने एडमिट कार्ड अभी तक डाउनलोड नहीं किया है, यहाँ से मेरी ईमेल आईडी और इंस्टा आईडी आपको दिख रही है, ईमेल कर लीजिए, आपका जो एडमिट कार्ड है आपको अवेलेबल करा दिया जाएगा। तीसरी बात, जिन्होंने नोट्स अभी तक परचेस नहीं किया है, 99 में ये नोट्स आप एक्वायर कर सकते हो। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी और इंस्टा आईडी आपको दिख रही है। आखिरी समय में उलट पुलट कर जाओगे तो बहुत सारे क्वेश्चन का जवाब दे पाओगे आप एग्जाम में। तो चलिए पढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Which of the following announces her retirement from professional tennis, यानी कि प्रोफेशनल टेनिस से इन्होंने जो है अलविदा कर दिया है। सेरेना विलियम्स, मारिया शारापोवा या फिर सिमोना हालेप या फिर मार्टिना नवरातिलोवा। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है यहाँ से आप देख पाओगे सेरेना विलियम्स। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में ये क्वेश्चन आना ही चाहिए। सेरेना विलियम्स ने कह दिया कि अब वो टेनिस नहीं खेलेगी और it is time to say good bye, उन्होंने गुड बाय कर दिया है टेनिस को। आगे कोच या फिर कोई और वेज में जो है वो जो है टेनिस को परस्यू करते रहेंगे। टेनिस में अपना जो पैशन है उसको देखते हुए शायद वो किसी टीम की कोच बन जाए, तो ये इन फ्यूचर वाली बातें हैं। और उन्होंने जो है 23 टाइम्स ग्रैंड स्लैम जीता था। ये क्वेश्चन शायद एग्जाम में आ जाए। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। न्यू लांगिया वायरस कौन से कंट्री में आया जहाँ पे 35 लोगों की मौत हो गई है, इन्फ्लेक्ट जो है इन्फेक्टेड पाए गए थे? आपको बताना है जापान में, भारत में, चाइना में या अमेरिका में। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है, जो ये लांगिया वायरस है चाइना में हिट किया है। पता नहीं ये चाइनीज़ लोग क्यों इस तरह की ऊल जलूल चीज़ें खाते हैं और पूरे वर्ल्ड को सफ़र करना पड़ता है इससे। अब मैं देखिए किसी के खाने के चॉइस पे सवाल नहीं उठा रहा हूँ, उठा तो रहा ही हूँ, लेकिन इस तरह से आप चीज़ों को नहीं देख सकते हो। जा ज़रूरी नहीं कि आप एक्सप्लोर करते करते एक्सट्रीम लेवल पे चले जाओ और कुछ भी खाना पीना शुरू कर दो। यूट्यूब पे आप देखते हो ना कि ओरियो बिस्किट के पकौड़े बनाए जा रहे हैं, तो ये क्या ही लॉजिक है इस बात का। तो इस तरह से दुनिया को सफ़र करना पड़ता है। आप खाते हो there is no problem, but आपके कारण अगर कोई दूसरा सफ़र करता है there is a problem. तो ये चीज़ें यहाँ पे हो रही है। खैर आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Dash TV station Arai news, आपको बताना है कि इसे बंद कर दिया गया है। क्रिटिकल ऑफ गवर्नमेंट, यानी कि इसने जो है गवर्नमेंट की आलोचना की थी तो इसको बोल दिया कि भैया तुम अब बंद कर दो। तो ऐसा क्या कनाडा में हो सकता है? बिल्कुल नहीं हो सकता है। नेपाल में हो भी सकता है, इंडिया में तो बिल्कुल नहीं हो सकता है। एक्चुअली यहाँ पे शायद एनडीटीवी को एक दिन के लिए ऑफ एयर किया गया था। जी हाँ, इंडिया में भी ऐसा थोड़ा बहुत होता है कभी-कभी, सरकार थोड़ी सी जो है अपनी आलोचना को पचा नहीं पाती है। तो फिलहाल पाकिस्तान में ये कारनामा हुआ है। देखिए ये जो न्यूज़ है ना, ए आर वाई न्यूज़, ये इमरान खान को बहुत ज़्यादा प्रमोट करती है। एक्चुअली आप ऐसे समझ लो कि ये जी न्यूज़ है जो कि मोदी साहब को बहुत प्रमोट करती है। आज तक भी है, जो एक अंजना ओम कश्यप है ना, जिन्होंने एक बार अंजना ओम मोदी बोल दिया था अपने नाम को, तो यहाँ पे ऐसी चीज़ें चलते रहती है। तो फिलहाल ये राइट आंसर क्या हो जाएगा? पाकिस्तान। तो हर जगह पे गोदी मीडिया तो है ही। गोदी मीडिया से मतलब है कि जो सरकार की तारीफ करे, चापलूसी करे। Which country's finance minister warns on belt and road loans from China? किस देश के फाइनेंस मिनिस्टर ने कह दिया कि जो बेल्ट और रोड इनिशिएटिव है इसका लोन अगर चाइना से लिया तो नुकसान होगा। बांग्लादेश, पाकिस्तान, पाकिस्तान क्यों ही कहेगा, पाकिस्तान तो पल और जिंदा भी रह रहा है चाइना के रहमो करम पर, तो ये तो होगा नहीं। अफगानिस्तान, ईरान। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो बांग्लादेश। जी बिल्कुल, बांग्लादेश के फाइनेंस मिनिस्टर ने कह दिया है कि अगर आप रोड एंड जो रोड एंड बेल्ट इनिशिएटिव है इसका अगर आप पार्ट बनोगे तो चाइना के डेप्ट ट्रैप में फंस जाओगे। चाइना ने देखिए श्रीलंका की क्या हालत कर दी है लोन देकर, तो ऐसी बांग्लादेश में भी सिचुएशन हो सकती है। तो वहाँ के जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं मुस्तफ़ा कमाल ने ये बातें कही है, याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट है और हो सकता है कि फॉरेन मिनिस्टर का नाम पूछ दिया जाए। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Indonesia says Tesla strikes dash deal to buy nickel product, यानी कि इंडोनेशिया ने कहा है कि टेस्ला ने जो है जो निकल प्रोडक्ट्स हैं उसको खरीदने के लिए कितने करोड़ रुपए बिलियन का जो है सौदा किया है, तो eight billion, three billion, five billion या फिर सिक्स बिलियन। तो यहाँ से आप देख पाओगे इसका आंसर।
इन्होंने कह दिया है कि ये पाँच बिलियन जो है टेस्ला प्रोडक्ट खरीदेगा। देखिए यहाँ से आपको पता चल रहा होगा ये चार्जिंग पॉइंट वगैरह बनाने के लिए जो है टेस्ला इन चीज़ों को यूज़ करता है। टेस्ला ऐसी कार है जो कि पेट्रोलियम से नहीं चलती है, ये चार्ज होती है। जैसे आप मोबाइल चार्ज करते हो वैसे ये ये जो है कार चार्ज होती है और फिर ये चलती है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। Which country successfully launch Iranian satellite? Iranian satellite को जो है किसने लॉन्च किया है? मिस्र ने, चाइना ने, जापान ने या फिर रसिया ने? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा यहाँ से आप देख पाओगे रसिया सक्सेसफुली। देखिए रसिया ने जो है ईरानियन सैटेलाइट को, देखिए ईरान जो है वो यूएसए का सबसे बड़ा दुश्मन है, एक्चुअली तो सबसे बड़ा नहीं, सबसे बड़ा तो रसिया है। तो ईरान के भी छत्तीस के आंकड़े हैं अमेरिका के साथ, रसिया का भी है, तो रसिया ही तो ईरान को सपोर्ट करेगा, याद है ना। आगे बढ़ते हैं। जेडीयू के जो लीडर हैं नीतीश कुमार, ये मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लेंगे कहाँ के? ये तो बिहार के सीएम है। हो सकता है कि ये इजी क्वेश्चन आपके सामने पूछ दिया जाए, लेकिन ये भी पूछा जा सकता है कि जेडीयू ने यानी कि नीतीश कुमार ने जो है किसके साथ मिलकर सरकार बनाई है? तो आरजेडी, जी हाँ आरजेडी। और आरजेडी के जो अभी फिलहाल नेता हैं, सबसे पॉपुलर बिहार में बोल सकते हो आप, वो कौन है? लालू यादव के बेटे। उनका नीचे नाम आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। आगे बढ़ते हैं और यहाँ से आप इनकी फ़ोटो भी देख सकते हो। फोर डे में जो मानसून था, मानसून सेशन, ये कहाँ पे शुरू हुआ है, किस राज्य में अभी जो है ये सेशन शुरू हुआ है? राजस्थान में, गुजरात में, हिमाचल प्रदेश में या अरुणाचल प्रदेश में? तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है एचपी हिमाचल प्रदेश में। तो जो करेंटली में चल रहा होगा, नवंबर में आपका एग्जाम चल रहा है, तो नवंबर में जहाँ पे भी असेंबली चल रहा होगा तो वो आप एक बार देख लेना। वैसे इस तरह के क्वेश्चन बहुत कम ही आते हैं, बट फिर भी एक बार देख लेना आप। Which country says first batch of Indian student to return very soon? India, देखिए यूक्रेन, जब से यूक्रेन में वॉर हुआ है तो भारत ने बार-बार अपने स्टूडेंट को कहा है कि बहुत जल्दी लौट जाइए, बहुत जल्दी लौट जाइए, वेरी सून, ये वार्निंग दी जा रही है। आपको बस ये बताना है कौन से कंट्री से, रसिया से, यूक्रेन से, चाइना से या जापान से। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है चाइना से। China said it has started the process for return of Indian student stuck back home due to, देखिए एक्चुअली मैंने थोड़ा सा क्वेश्चन को जो है गड़बड़ कर दिया था। देखिए ये एक्चुअली ये क्वेश्चन ये था ना कि कोविड नाइन्टीन के वजह से चाइना बहुत पैनिक में था और उसने सारे जो फॉरेन उनके यहाँ पे स्टूडेंट हो, एज ए स्टूडेंट या एज ए टूरिस्ट या एज अ बिजनेस जिनका स्टैब्लिश है वहाँ पे, उन लोगों को उन्होंने बाहर करना शुरू किया था। तो इंडिया के बहुत सारे स्टूडेंट जो वहाँ पे मेडिसिन की पढ़ाई करने जाते हैं उनको वापस लौटना पड़ रहा था। अब उनको कह दिया कि आप जो है यहाँ पे आ सकते हो, वापस आ सकते हो। चलिए आगे बढ़ेंगे और the quick points of the day की बात करेंगे। उन्नति आपको एक हाउसिंग लोन है, पता है, आपको बताना है कि ये जो है किसके द्वारा लॉन्च किया गया है। तो PNB Punjab national bank के द्वारा ये लॉन्च किया गया है।
रिसेंटली जो गुस्तावो पेत्रो हैं, ये जो है प्रेसिडेंट बनने वाले हैं, तो ये किस कंट्री के बनेंगे? कोलंबिया के। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। National sports climbing championship will be hosted by which institute? तो नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग की जो है और से ये चैंपियनशिप किया जाएगा। जाते जाते फिर से एक बार बता दूं, नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आप मेरे हैंड टेन नोट्स एक्वायर कर सकते हो। Your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर मेल कर लीजिए। If you are Instagram then do follow me at the rate I Mithun Singh. Video को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.